आज नीलम की रसोई में हम रेवडी बनाना बताएंगे। आप लखनाओ की महसूर रेवडी गुड़ु वाली अपने घर पे बहुत आसान तरीके से बना सकते हैं। तो चलिए हम बनाने का तरीका बताते हैं। हमने सफेद तील लिया है रेवडी बनाने के लिए। हमने यहां पे एक पाव तील का इस्तमाल किया है। और उसमें हमने 200 गराम गुड़ लिया है। तो हाई फ्रेंड कैसे हो आप सब नीलम की रसोई में आपका बहुत-बहुत स्वागत है। तो जब भी रेवडी बनानी हो आप सफेद तील का ही इस्तमाल करें। रेवडी बहुत अच्छी बनती है। तो आते हैं अपने फ्राइपेन के पास। इसमें सबसे पहले तील को हम हलका सा भून लेंगे। अगर आपको कच्छे तिल की रेवडी पसंद है तो आप डायरेक्ट गुड की चासनी अच्छे से बनाके उसमें डाल सकते हैं। तो इसको यहां पे हम हलके से भून लेंगे। गुड वाली पपड़ी आप बना के ठंडियों के मौसम में खा सकते हैं। सेहत भी बहुत अच्छी बनी रहती है। और खाने में भी बहुत अच्छे लगते हैं। तो देखिए हलका हलका चलाते हुए हमने इसको भून लिया है। अगर आपको कच्छे तिल की रेवडी पसंद है तो आप कच्छे तिल का डारेक्ट बना सकते हैं। तो यहां पे तिल भून चुका है। अब हम गुड को पका लेंगे। तो रेवडी के लिए गुड को कैसे पकाना है वो हम आपको बताएंगे। तो सबसे पहले हमने गुड़ को डाल दिया है और हल्का सा इसमें पानी डाल देंगे और इसको मेल्ट होने देंगे तो देखिए गुड़ पूरा पिगल चुका है ऐसे इसको चलाते रहेंगे अब देखिए अच्छे से बब्बल साने इसमें से चालू हो गए है तो एक कटोरी में हमने पानी लिया है इसमें थोड़ा सा डालेंगे तो देखिए यह अभी गुड़ की चासनी कड़ी नहीं तयार हुई अभी गोल गोल गुमाने पे घूब रहा है और फैलाने पे यह फैल रहा है तो दो मिनिट हमने और इसको पका लिया है और पानी में डाला है चेक करने के लिए तो यह देखिए तोड़ने पे तूट रहा है हम आपको तोड़ के दिखाते है इसको देखिए कैसे तूट गया यानि कि परफेक्ट यह गुड़ पक चुका है अब इसमें भूना हुआ तील डाल देंगे अगर आपको कच्छे तील की पपड़ी पसंद है या रियोड़ी पसंद है तो आप ऐसे ही गुड़ को पका के डायरेक्ट इसमें डाल सकते हैं बहुत अच्छी लगती है रियोड़ी और बहुत जल्दी बन के तयार हो जाती है तो देखिए हमने इन सब को मिक्स कर लिया है अगर आप चाहें तो यहां पे घी भी डाल सकते हैं गुड़ में पकाते टाइम उससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है इसको हमने अच्छी तरह मिला लिया है आप जब भी तिल की रोड़ी बनाएं दो लोग या तीन को ले के साथ में बनाएं क्यूंकि इसको जल्दी जल्दी बनाना होता है तो हमने गैस को बंद कर दिया है और इसको नीचे रख लिया है थोड़ा सा पानी लगा लेंगे हथेली पे और थोड़ा सा लेंगे ऐसे गोल गुमाना है और ऐसे हथेली से प्रेस कर देना है अगर आप चाहें तो मोटी भी रेवडी बना सकते हैं जैसे आपको पसंद है अगर मोटी बराने हो तो बस ऐसे ही हथेली पे प्रेस करके रख दीजिए मैं यहां पे पतला इसलिए बना रही हूं बच्चों को खाने में असानी होती है और बच्चे बड़े पसंद से खाते हैं इस को तो देखिए चार पांच मैं आपको बना के दिखा रही हूं आप जब भी तिल की रेवडी बनाएं दो लोगों को साथ में लेके बनाएं बहुत जल्दी कड़क यह हो जाता है जल्दी जल्दी इसको बनाना होता है इसलिए जब भी बनाएं दो लोगों को साथ में लेक तो देखिए ऐसे ही करके हमने सारी तिल की पपड़ियां बना के तयार कर ली है तो देखिए कितनी अच्छी तिल की पपड़ियां बनके तयार हुई है एक तोड के दिखाते हैं देखिए कितनी कि रिषपी बनी है तो आप इसको बनाके एक महिने तक इस्टोर करके भी रख सकते हैं बहुत अच्छी लगती है खाने में और ठंडियों के मोसम में तो अक्सर बनाके लोग रखते ही हैं कितनी क्रिपी और क्रण्ची बनी है तो कैसी लगी तिल की रेवडी आप अपने घर पर ज़रूर बनाएं अगर आपको चीनी वाली भी रेवडी की रेश्पी चाहिए तो आप हमें कमेंट करके बताएं तो गुड़ की वीडियो आपको अच्छी लगी तो अमारे वीडियो क को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हम एक भी वीडियो अपलोड करें तो सबसे पहले आपके पास पहुंचे